Hi my beautiful people, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत ज़्यादा अच्छे होंगे और बहुत ज़्यादा इंजॉय कर रहे होंगे। जो मेरे चैनल पे न्यू है, मैं सरबजीत आपका बहुत ज़्यादा स्वागत करती हूँ मेरे चैनल unique beauty idea में। यहाँ मैं बहुत सारे प्रोडक्ट का रिव्यू करती हूँ और बहुत सारे डीआईवाई भी लेके आती हूँ स्किन केयर से रिलेटेड और हेयर केयर से रिलेटेड, जिसे यूज़ करके मेरी फैमिली बहुत ज़्यादा खुश है। आप भी मेरी फैमिली का हिस्सा बन जाए, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल बटन को प्रेस कर लें। जब भी मैं न्यू वीडियो अपलोड करूँगी उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आ जाएगी। तो आज भी मैं अपनी प्यारी सी फैमिली के लिए एक ऐसा डीआईवाई हेयर ऑयल लेके आई हूँ जो आपके हेयर से रिलेटेड प्रॉब्लम बिल्कुल दूर करने वाला है। अगर आपके हेयर की ग्रोथ रुक गई है, अगर आपके हेयर में बहुत ज़्यादा डैंड्रफ आ गया है, अगर आपके हेयर्स बहुत ज़्यादा टूट रहे हैं, झड़ रहे हैं, पतले हो गए हैं, कमज़ोर हो गए हैं, हेयर्स में वॉल्यूम नहीं है, हेयर्स में शाइनिंग नहीं है, तो वो सारी प्रॉब्लम को ये ट्रीट करेगा और आपके हेयर्स को बहुत ज़्यादा लंबा, घना, मजबूत, खूबसूरत और शाइनी बना देगा। तो फ्रेंड, जो आज मैं आपके साथ हेयर ऑयल शेयर करने वाली हूँ वो मैंने घर पे ही बनाया है और घर के ही इंग्रेडिएंट से बनाया है। देखिए फ्रेंड्स, हमारे किचन में कुछ ऐसे इंग्रेडिएंट होते हैं जो बहुत ही ज़्यादा पावरफुल होते हैं, उनके बारे में हमें नॉलेज नहीं होती है। नॉलेज नहीं होने के चलते हम उसे यूज़ नहीं कर पाते हैं और मार्केट से बहुत सारे महंगे महंगे ऑयल लेके आते हैं और बहुत सारे महंगे महंगे शैम्पू लेके आते हैं, क्रीम्स लेके आते हैं अपने हेयर्स के लिए, वो आपके हेयर्स को डैमेज करते हैं। जी हाँ, जितने भी आप यहाँ पे अपने हेयर्स पे क्रीम यूज़ करते हैं, शैम्पू यूज़ करते हैं, ऑयल यूज़ करते हैं, वो आपके हेयर्स को बहुत ज़्यादा डैमेज कर देते हैं और बहुत ज़्यादा कमज़ोर बना देते हैं, जिसकी वजह से कि आपके हेयर फॉल होना स्टार्ट हो जाते हैं। आप तो लेके आते हैं कि मेरी प्रॉब्लम सॉल्व होगी, लेकिन वो आपकी प्रॉब्लम तो सॉल्व नहीं करते हैं, लेकिन आपके हेयर्स को और ज़्यादा पतला कर देते हैं, आपके और ज़्यादा हेयर फॉल्स होने लग जाते हैं। हो यहाँ तक कि आप गंजेपन का भी शिकार हो सकते हो अगर आप बहुत सारे हेयर्स क्रीम्स अपने हेयर्स पे अप्लाई करते हो तो, क्योंकि हेयर्स जो होते हैं बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होते हैं और आप उस पर यूज़ कर देते हो बहुत सारे केमिकल्स जो हमारे हेयर्स बर्दाश्त नहीं कर पाते हैं, इसीलिए बहुत सारे हेयर फॉल्स होने लग जाते हैं, हेयर्स पतले हो जाते हैं, उनकी ग्रोथ रुक जाती है, बहुत सूखे बेजान हो जाते हैं। तो आज जो मैंने आपके साथ ऑयल शेयर किया है ये आप देख सकते हैं, मैंने इसे घर पे ही बनाया है, घर के ही इंग्रेडिएंट से बनाया है। बहुत ही ज़्यादा पावरफुल इंग्रेडिएंट है इसमें मैंने ऐड किए हैं जो आपके हेयर ग्रोथ को बहुत ज़्यादा प्रमोट करने वाले हैं, आपके बाल बहुत ज़्यादा घने बनाने वाले हैं, साथ साथ में लंबे भी बनाने वाले हैं। इस हेयर ऑयल को आप घर पर बना सकते हैं। तो क्या ज़रूरत है मार्केट से इतने महंगे ऑयल्स क्रीम्स लेने की? वो आपके हेयर्स पे नुकसान करते हैं, बट ये आपके हेयर्स को रिपेयर करेगा। अगर आपके हेयर बहुत ज़्यादा डैमेज हो गए हैं कलरिंग करवाने की वजह से, बहुत ज़्यादा आप अपने हेयर्स पे एक्सपेरिमेंट करते हो उस वजह से, ये जो मैंने आज आपके साथ हेयर ऑयल शेयर किया है ये आपके हेयर्स को बहुत ज़्यादा लंबा, घना, खूबसूरत और शाइनी बनाने वाला है। तो वीडियो को बिल्कुल भी आपने स्किप नहीं करना है, फुल वीडियो देखनी है ताकि आप जान सको जो इंग्रेडिएंट यहाँ मैंने ऐड किए हैं वो आपके हेयर्स के लिए कितने ज़्यादा अच्छे हैं और इतने ज़्यादा ये इंग्रेडिएंट पावरफुल हैं कि फर्स्ट एप्लीकेशन में ही आपको फ़र्क नज़र आ जाएगा। वीडियो को स्किप नहीं करना है। आगे मैंने बताया है कि किस तरह से आपने हेयर्स पे अप्लाई करना है, उसके बाद आपने क्या करना है ताकि आपको इसका 100% रिजल्ट मिल सके। मैं आपको दिखाती हूँ कि देखिए ये मैं हेयर ऑयल यूज़ कर रही हूँ और ये मेरे जो हैं हेयर लाइन के बाल हैं। जितने भी छोटे छोटे भी अगर आपके हेयर्स होंगे ना, उनकी ग्रोथ होना स्टार्ट हो जाएगी और वो फिर से लंबे होना स्टार्ट कर देंगे, जिससे कि आपके हेयर्स बहुत ज़्यादा लंबे, घने, मजबूत बनेंगे। तो ये हेयर लाइन के हेयर भी ये बहुत जल्दी देखिए लंबे हो गए हैं। मैंने इसे दो महीने तक ही यूज़ किया है, तो आप इनकी ग्रोथ देख सकते हैं कितनी जल्दी हो गई है। तो इसी तरह से अगर आप भी इसे यूज़ करते हैं, दो महीने के अंदर अंदर बहुत अच्छे आपको इसके रिजल्ट मिलेंगे। और सबसे अच्छी बात यह है कि आप इसे ज़्यादा क्वांटिटी में बना के भी रख सकते हैं कि बिल्कुल भी ख़राब होने वाला नहीं है। डीआईवाई है लेकिन ख़राब नहीं होगा। रूम टेम्परेचर पे रखिए और आप इसे यूज़ कीजिए। दो महीने के अंदर अंदर आपके जो हेयर की ग्रोथ होने वाली है, आपके हेयर्स में बहुत ज़्यादा वॉल्यूम आ जाएगा, बहुत ज़्यादा घने हो जाएंगे, सॉफ्ट हो जाएंगे, शाइनी हो जाएंगे। तो वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखिएगा। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं वीडियो। आप भी दूसरों के खूबसूरत और हेल्दी बालों को देखने के बाद सोचते हैं कि इनके जैसे बाल मेरे पास क्यों नहीं हैं। ऐसे बालों का ठीक से ख्याल ना रखना या फिर उसे पूरे अच्छे से पोषण ना देने के कारण होता है। अगर आप भी अपने बालों को हेल्दी बनाना चाहते हैं तो आज मैं आपके साथ एक ऐसा हेयर ऑयल शेयर करने वाली हूँ जो ना सिर्फ आपके बालों को हेल्दी बनाएगा, लंबा करेगा, आपके बालों को मोटा करेगा, काला करेगा और उनकी ग्रोथ भी बहुत ज़्यादा अच्छी करेगा। साथ साथ में आपके हेयर्स बहुत ज़्यादा हेल्दी बनेंगे और बहुत ज़्यादा आपके हेयर्स में शाइनिंग भी आ जाएगी। तो आज मैं आपके साथ जो हेयर ऑयल शेयर करने वाली हूँ वो बहुत ही अच्छा होता है हेयर्स के लिए। ये बालों पे रूसी भी नहीं आने देता है और हेयर ग्रोथ को भी बहुत प्रमोट करता है। आपके जो हेयर्स हैं बहुत तेज़ी से बढ़ना स्टार्ट कर देंगे। तो चलिए इसके लिए जो मैंने सबसे पहले इंग्रेडिएंट लिया है वो है मेथी दाना। इसके बारे में तो सब जानते ही हैं कि मेथी बालों के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी होती है। मेथी जो होती है बालों की बहुत सारी प्रॉब्लम को दूर करती है और मेथी का इस्तेमाल तो आयुर्वेद में किया ही जाता रहा है। मेथी के बीज में ना भरपूर मात्रा में आयरन होता है, जिंक होता है, हेल्दी फैट होती है, प्रोटीन पाया जाता है जो बालों को भरपूर पोषण देने में काम आता है। इसमें एंटी फंगल और एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण भी होते हैं जो बालों की ग्रोथ के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होते हैं। तो हमने यहाँ जो सबसे पहला इंग्रेडिएंट लिया है वो है मेथी। अब हम बात करेंगे कि आपने कैसे हेयर ऑयल बनाना है जो आपके बालों को बहुत ज़्यादा लंबा और घना बनाए। तो यहाँ जो मैं तेल ले रही हूँ, मैं यहाँ पे सरसों का तेल ले रही हूँ। सरसों का तेल नहीं लेना चाहते हैं तो आप नारियल तेल ले सकते हैं या फिर ऑलिव ऑयल ले सकते हैं।
और मैं यहाँ पे थोड़ा ज़्यादा क्वांटिटी में बना रही हूँ। आप चाहें तो कम क्वांटिटी में भी बना सकती हैं, लेकिन मैं यहाँ थोड़ा ज़्यादा क्वांटिटी में बनाऊँगी, इसलिए मैंने सरसों का तेल ज़्यादा लिया है। सरसों का तेल जो होता है ना, बालों को बहुत ज़्यादा पोषण देता है। इसमें ना विटामिन ए होती है, डी होती है, ई होती है और के होती है, जो बहुत ही ज़्यादा बालों के लिए अच्छी होती है। सरसों का तेल ना बेजान बालों में जान भर देता है और आपका जो ब्लड सर्कुलेशन है उसे भी बहुत ज़्यादा अच्छा बनाता है, जिससे कि हेयर ग्रोथ बहुत जल्दी होने स्टार्ट कर देते हैं। सरसों का तेल ना नेचुरल कंडीशन का भी काम करता है। सरसों का तेल अगर आप बालों में लगाते हैं तो आपको अगर डैंड्रफ की प्रॉब्लम है वो भी दूर हो जाती है। अब आपने क्या करना है, टू टेबलस्पून आपने यहाँ मेथी के दाने इसमें ऐड कर देने हैं, ठीक है। यहाँ आपने अब लेने हैं लौंग। यहाँ आपने पंद्रह से बीस लौंग ले लेने हैं। लौंग जो होते हैं बालों की ग्रोथ को प्रमोट करते हैं और साथ साथ में बालों में बहुत ज़्यादा चमक भी देते हैं और बालों को बहुत ज़्यादा खूबसूरत भी बनाते हैं। लौंग बालों को झड़ना भी कम करता है और डैंड्रफ की प्रॉब्लम से भी आपको छुटकारा दिलाता है। लौंग जो होता है, अगर आपके बाल टाइम से पहले वाइट हो रहे हैं तो उसे वाइट नहीं होने देता है, ब्लैक कर देता है। लौंग जो है स्कैल्प में ब्लड सर्कुलेशन को बढ़ाता है, जिससे कि हेयर ग्रोथ में मदद मिलती है। और इसके यूज़ से स्कैल्प में बहुत ज़्यादा खुजली हो रही है तो आपको बहुत ज़्यादा राहत भी मिलेगी, क्योंकि इसमें खुजली को रोकने के तत्व मौजूद होते हैं। इसमें एंटीऑक्सीडेंट तत्व होते हैं जो बालों को टाइम से पहले वाइट नहीं होने देते हैं। और लौंग जो होता है नेचुरल कंडीशन की तरह भी काम करता है और बालों में बहुत ज़्यादा चमक भी देता है। और आपने क्या करना है, पंद्रह से बीस इस तरह से लौंग ले लेने हैं और इसका जो आपने फाइन सा पाउडर बनाना है। तो चलिए मैं आपको इसका पाउडर बना के मिलती हूँ। और देखिए इस तरह जब आप ग्राइंड करेंगे तो इसका इस तरह से पाउडर बन जाएगा और इसे भी आपने ये ऑयल में डाल देना है। हमने ये दो इंग्रेडिएंट यहाँ पे ऐड कर दिए हैं। अब जो हम यहाँ पे नेक्स्ट इंग्रेडिएंट ऐड करने वाले हैं वो है जिंजर, अदरक। अदरक को आपने अच्छे से छील लेना है। छीलने के बाद अच्छे से धो लेना है, क्योंकि हम यहाँ पे हेयर ऑयल बना रहे हैं तो हमने यहाँ पे थोड़ी भी इसमें गंदगी नहीं रहने देनी है। अदरक क्या करता है, बालों को बहुत ज़्यादा हेल्दी बनाता है, क्योंकि इसमें सिलिकॉन नामक एक कार्बनिक होता है जो बालों को हेल्दी बनाने का काम करता है। अदरक में जिंक होता है, मैग्नीज होता है। जिंक और मैग्नीज जो होता है वो बालों को झड़ने की प्रॉब्लम को रोकता है और अदरक में ये चीज़ें होती हैं, इसीलिए मैं यहाँ पे अदरक ऐड कर रही हूँ। इसे आपने क्या करना है, इसे आपने क्रश कर लेना है। ये देखिए इस तरह से क्रश कर लें। इसकी पेस्ट बनाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये सारी चीज़ें हमने ऑयल में पकानी हैं, तो आप इस तरह से क्रश करके भी डाल सकते हैं और टुकड़े करके मत डालें, नहीं तो पूरा इसका जो असर है वो नहीं निकलेगा।
और देखिए मैंने अदरक को क्रश करके इसमें डाल दिया है। अब आपने क्या करना है, स्पून की हेल्प से ना अच्छे से इसे मिक्स कर देना है। मिक्स करने के बाद चलिए अब हम इसे लो टू मीडियम फ्लेम में फाइव टू सेवन मिनट्स तक अच्छे से पकाएंगे। अब आपने क्या करना है, गैस की फ्लेम को ऑन कर देना है मीडियम टू लो फ्लेम में और इसे आपने धीरे धीरे करके पकाना है कि जितने भी हमने यहाँ पे इंग्रेडिएंट ऐड किए हैं वो अच्छे से पक जाएं ऑयल में और साथ साथ में जो ऑयल है वो भी अच्छे से पक जाए। और यहाँ पे आपने स्पून को रेगुलर चलाते रहना है ताकि कुछ जल ना जाए, ठीक है। धीरे धीरे से चलाते रहें और बहुत ही अच्छे से ये पक जाएंगे और बहुत ही अच्छा हेयर ऑयल बनेगा जो आपके हेयर से रिलेटेड हर तरह की प्रॉब्लम को दूर करते हुए आपके बालों को बहुत ज़्यादा लंबा बनाएगा, घना बनाएगा और साथ साथ में आपके बालों को झड़ने से भी रोकेगा। धीरे धीरे करके आपने मिक्स करते जाना है इसी तरह से। और आप देख सकते हैं सरसों का तेल जो है उसमें झाग आना स्टार्ट हो गई है। तो अब ये धीरे धीरे करके पक जाएगा। तो मैंने यहाँ पे सरसों का तेल इसलिए लिया है कि पुराने ज़माने में लोग सरसों के तेल को बहुत ज़्यादा यूज़ करते थे, जिससे कि उनके बाल बहुत ज़्यादा लंबे घने रहते थे और बहुत ज़्यादा काले भी रहते थे। और अभी जो है अगर आप नारियल का तेल भी यूज़ करते हो तो आप देखते हो कि बहुत जन के ना बाल फिर भी टाइम से पहले वाइट होना स्टार्ट कर देते हैं, क्योंकि आजकल कुछ ओरिजिनल रह नहीं गया है। मैं सरसों के तेल पे बहुत ज़्यादा भरोसा करती हूँ, ये बालों को बहुत ज़्यादा लंबा करता है, घना करता है और साथ साथ में हेयर से रिलेटेड हर तरह की प्रॉब्लम को भी ये दूर करता है। इसी तरह से आपने चलाते हुए इसे पकाते रहना है फाइव टू सेवन मिनट्स तक। और आप देख सकते हैं यहाँ देखिए मेथी भी पूरे अच्छे से पक गई है। ये हमारा ऑयल बिल्कुल बन के एकदम रेडी हो गया है। अब आपने क्या करना है, इसे ठंडा होने देना है। तो फ्रेंड्स मैं यहाँ पे आज आपको हेयर्स पे अप्लाई करके नहीं दिखाऊंगी क्योंकि मैंने कल ही हेयर्स पे अप्लाई किया था और फिर मैंने शैम्पू किया है। तो मैं आपको बता देती हूँ किस प्रोसेस से आपने इसे अप्लाई करना है। आपने क्या करना है, इसे ले लेना है कटोरी में और कॉटन ले लेनी है। कॉटन के साथ आपने अपनी स्कैल्प पे ना इसे अप्लाई कर लेना है अच्छे से। जब आप पूरी स्कैल्प पे इसे अप्लाई कर ले उसके बाद आपने अपने हेयर्स लेंथ पे भी इसे अप्लाई कर लेना है। अप्लाई करने के बाद आपने एक बर्तन में पानी गर्म करना है। पानी में आपने टॉवल को डिप कर देना, अच्छे से उसे निचोड़ लेना है। निचोड़ने के बाद आपने अपने हेयर्स को ना पूरे अच्छे से कवर करना है। एक एक बाल जो है टॉवल में कवर हो जाना चाहिए। उसके बाद आपने इसे 15 मिनट्स तक यूं ही रहने देना है। उसके बाद आपने अपने हेयर से टॉवल को हटा देना है और ऑयल को आपने रिमूव नहीं करना है। अगर आप ऑफिस नहीं जा रही हैं, हाउस वाइफ हैं, तो आप इसे दो दिन भी रख सकती हैं। अगर आप ऑफिस जा रही हैं तो आप इसे सैटरडे को अप्लाई कीजिए, नाइट को पूरी प्रोसेस कर लीजिए और उसके बाद आपने इसी तरह से इसे रहने देना है। और नेक्स्ट मॉर्निंग संडे आपने हेयर को वॉश करना है, वो भी माइल्ड शैम्पू से। माइल्ड शैम्पू अगर नहीं है तो आप शैम्पू में थोड़ी ग्लिसरीन ऐड करें, एलोवेरा जेल ऐड करें, गुलाब जल ऐड करें और उसके बाद अच्छे से मिक्स करके अपने हेयर्स को वॉश करें।
शैम्पू एकदम माइल्ड बन जाएगा और आपके हेयर्स पे किसी भी तरह का साइड इफेक्ट नहीं करेगा। उसके बाद जब आप शैम्पू कर लोगे, आप चाहो तो सीरम अप्लाई कर सकते हो। सीरम भी आप घर पे बना सकते हैं। मैंने बहुत सारी वीडियो में आपके साथ शेयर किया है कि आप किस तरह से घर पर हेयर सीरम बना सकते हैं। घर पे सीरम बना के अप्लाई करेंगे तो और ज़्यादा अच्छे इसके रिजल्ट मिलेंगे। अगर आप ज़्यादा धूप में जाती हैं तो हेयर को कवर करके ही जाएँ। सूरज के संपर्क में ज़्यादा बालों को ना आने दें। सूरज जो होता है बालों को डैमेज करता है और साथ साथ में जो पॉल्यूशन होता है उसकी वजह से भी बाल बहुत ज़्यादा डैमेज हो जाते हैं, टूटने झड़ने लग जाते हैं। थोड़ी सी आपने अपने हेयर्स की केयर करनी है और आप देखोगे आपके हेयर बहुत ज़्यादा हेल्दी बन जाएंगे, लंबे घने और स्ट्रांग हो जाएंगे। आप हेयर ऑयल को यूज़ कीजिए और कमेंट सेक्शन में आके आपने फीडबैक ज़रूर देना है कि इस हेयर ऑयल के रिजल्ट आपको कैसे लगे। तो मिलते हैं मेरी नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye and love you friends.